नमस्कार दोस्तों, मैं आपका चंदा मामा आपको स्वागत करता हूँ अपने चैनल I am Chanda Mama पर। और आज हम देखने जा रहे हैं चंदा मामा में प्रकाशित हुई कहानी Bhagya ka khel. तो चलिए चलते हैं कहानी की ओर। हेलापुरी की दुर्गा सुसंपन्न गृहिणी थी। रघुनाथ उसका इकलौता बेटा था। पति के देहांत के बाद उसने उसे बड़े लाड प्यार से पाला पोसा। बालिग होने पर उसका विवाह कर देना चाहती थी। सुगंधीपुर के निवासी नारायण की पुत्री सिंदूर को देखते ही रघुनाथ उस पर लट्टू हो गया। बस बड़ी ही सुंदर और सुशील कन्या थी, पर नारायण अमीर नहीं था। वह दहेज देने की स्थिति में नहीं था। दुर्गा को यह रिश्ता पसंद नहीं था क्योंकि वे दहेज दे नहीं सकते थे। पर रघुनाथ ने जिद की कि अगर शादी करूँगा तो सिंदूर से ही करूँगा। दुर्गा ने साफ-साफ बता दिया कि किसी भी हालत में यह शादी हो नहीं सकती। रघुनाथ मां का विरोध नहीं कर सका और चुप रह गया, परंतु वह अपने मन से सिंदूर को निकाल नहीं पाया। ऐसे परिस्थिति में नारायण का रिश्तेदार सत्तर साल का व्यवहार दक्ष वृद्ध श्रीकर दुर्गा से मिलने आया। अपना परिचय दे चुकने के बाद उसने दुर्गा से कहा, सिंदूर का पिता नारायण मेरा आत्मीय बंधु है। क्योंकि उसकी कोई जायदाद नहीं है, इसलिए उसकी बेटी से अपने बेटे की शादी करवाने से आप इनकार कर रही हैं। मैं आपको एक रहस्य बताना चाहूंगा। सिंदूर को उसकी मौसी की तरफ से बहुत बड़ी जायदाद मिलने वाली है। सिंदूर के गले में जैसे ही आपका बेटा मंगलसूत्र पहनाएगा, उसके दूसरे ही क्षण बीस लाख रुपयों से अधिक रकम उसकी हो जाएगी। इससे ज्यादा मैं और कुछ कहना नहीं चाहता। यह सुनते ही दुर्गा खुशी से फूल उठी। उसने सोचा कि सिंदूर की धनिक मौसी ने अवश्य ही इस विषय में मैक्सियत लिखी होगी, इस विषय में वसीयत लिखी होगी। दुर्गा ने श्रीकर को ध्यान से देखते हुए कहा, अब वृद्ध हैं, बड़े हैं, मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि आप झूठ नहीं कहेंगे, परंतु याद रखिएगा, आपने जैसा कहा वैसा नहीं हुआ तो विवाह रद्द करने से भी मैं पीछे नहीं हटूंगी। नारायण से यह कह दीजिए कि यह विवाह की तैयारियां शुरू कर दें।
इसके पंद्रह दिनों के अंदर ही सिंदूर का विवाह रघुनाथ से धूमधाम से हो गया। लोग दुर्गा की उदारता की प्रशंसा किए जा रहे थे। नारायण के रिश्तेदार खुद उससे मिलकर उसकी तारीफ़ के पुल बांधने लगे। नारायण से जितना हो सकता था उसने कर दिया और बेटी सिंदूर को ससुराल भेजा। पर दुर्गा की आँखों में वो बीस लाख रुपए ही दिखाई दे रहे थे। इसलिए उसने इवगर गौर, इस पर गौर नहीं किया कि नारायण ने बेटी को क्या दिया और क्या नहीं। देखते देखते एक महीना गुजर गया। सिंदूर की मौसी की वसीयत की धनराशि अब तक प्राप्त न होने के कारण दुर्गा ने श्रीकर को सुगंधीपुर से बुलवाया। उसके आते ही दुर्गा ने कड़े स्वर में उससे पूछा, तुमने बताया था कि मेरा बेटा रघुनाथ जैसे ही सिंदूर के गले में मंगलसूत्र पहनाएगा, उसके दूसरे ही क्षण उसकी मौसी की जायदाद उसे मिल जाएगी, पर अब तक ऐसा नहीं हुआ। क्यों? तुम्हारा क्या कहना है? इस पर श्रीकर ने मुस्कुराते हुए कहा, दुर्गा जी, मैंने कहा था कि वह बहू हो जाते ही सिंदूर की सास यानी आप से 20 लाख रुपए मिल जाएँगे। लगता है आपने मेरा मतलब मनोभाव समझा नहीं। सिंदूर की माँ नहीं रही, आप माँ नहीं सही, पर मौसी के समान तो है ना। अब सिंदूर गरीब नारायण की बेटी नहीं, संपन्न सास यानी मौसी दुर्गा की बहू है। यह सुनते ही दुर्गा स्तब्ध रह गई। इसके लिए किसी की निंदा नहीं कर सकते। फिर मन ही मन उसने सोचा कि लाखों रुपए भले ही ना मिले, पर बेटे की इच्छा तो पूरी हुई। गुणवती कन्या उसकी बहू बनी, इससे बढ़कर और क्या चाहिए। अपने भाग्य पर खुश होती हुई दुर्गा ने मन ही मन श्रीकर की अकलमंदी की प्रशंसा की और इसे Bhagya ka khel समझा। तो चलिए दोस्तों, कहानी यहीं समाप्त होती है। मिलते हैं अगली कहानी के साथ। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं शीघ्र ही दूसरे वीडियो के साथ। धन्यवाद।